हलो एवरिवन तो दोस्तों स्सी की ओफिशल वेफ्लाइग स्सी.nic.in पर अभी दो नोटिफिकेशन आया है एक नोटिफिकेशन है आपका एक्जाम डेट से रिलेटेड और एक है आपका एक्जाम रिजल्ट से रिलेटेड तो कुछ लोगे के लिए काफी अच्छी ख़बर ह रिफिकेशन की बात हैं शीक निकलती है की इसे क्च बाते निकलती है कुछ इम्पोर्टन बात इसके बारे में बदेखते हैं सबसे पहरे बात करते हैं CGL 2020 के बार में, CGL 2020 टीर वन का result है, वो आने वाला है, 31 दिसम्बर की tentative है, शायद आगे भी बढ़ सकते हैं रही है, 31 दिसम्बर दोस्तों उतने आपको पता जो थो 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 थो, like 2017 में, तुस टीर वन हुआ था, वो हुआ था आपका अगस्त में, और tier 2 जो था उस schedule किया गया था November में लेकिन हुआ था court के असले से फिर February में हुआ था result आपका शायद October में आ गया था October मतलब initial October में आ गया था 2018 में tier 1 हुआ था June में और tier 2 हो गया था September में जून जुलाइगा सप्टमबर तीन महीने में 2019 में जो tier 1 हुआ था March में और tier 2 हुआ था November में हाला कि जून में schedule था year 2 लेकिन Corona के वज़े से postpone हो गया और आपका November में हुआ था तो आप लाज़ा लगा सकते दोस्तूं जबए tier 1 होता है तब से लेकि तक्रीबर देर से दो महीने में tier 1 का रिजल्ट आ जाता है हमेशा से यह हमेशा ट्रेकर कर रहा है तेकि इस बार यह जो रिजल्ट ही है तक्रीबर चार महीने का डिले यहां पर देखने को मिल रहा है अगस्त में अपर एक्जाम हुआ है कब डेट्स आएंगे काफी दिनों से क्योंकि कई बार से पहले ही एनाउंस कर देती जब नोटिफिकेशन आता था तब ही और कई बार बीच में अभी तक कोई नहीं आया था डेट वेट कर रहे थी कि शायर आएगा उसके बार में कोई इंफरमिशन नहीं है प्लस तो नुनिस जबार जो फाइनल रिट था उसका वेट करें से काफी लोग कि फाइनल रिट दिया जाएगा क्योंकि अभी देखिए कि अभी देखिए कि इक से तंबर को काफी एससे से लोग रखार का फाइनल रिट आने वाला है तो मतलब कि अभी एससी फाइनल रिट पब्रिश करने के फिराक में है ठीक है तो मुझे नहीं जोता कि दिसंबर से ज़्यादा पुस्पोन होगा दिसंबर तब 2019 का फाइनल रिट आ जाना चाहिए ठीक है कोई दिक्कत की बात नहीं है आगे बढ़ता है अब देखिए अब क्या है अभी तक वो अच्छी से तैयारी शुरूर हमने कर दिया था अब यह नोटिफिकिशन दे के शाहिए उनका प्रिवेशन तो वह असमें पर सकते हैं कि करे या नहीं करें कैसे करें ठीक है तो सब्सक्राइब करने में लग जाते हैं तो यहां का इंटेंशन आपने पास ठीक है तो क्लिए अगर वह ऑप्षन आपने रखा हुआ है तो आप सविच कर सकते हैं लेकिन जिल लोगों का टारीट सीजियल ही है क्यों सीजियल ही क्रेक करना है उनके लिए बहुत अच्छा गोल्डी ना पोच्छी यह कैसे वह बताता हूँ जैसी क्या होता तो लोग माली चे कि टीर वन में थोड़ा जिन तक कम स्कोर रह गया उनने जी जान लगा कि मैसिफ मैस और इंग्लिज पढ़ा टीर टू के लिए लेकिन बहुत अच्छा स्कोर नहीं कर पाए अब फिर वो क्या लग करते हैं कि अब वो करगे टीर वन के लिए प्रिशन ले तो इसी बात है अभी लेकिन यह नोटिवेशन आया है इसमें क्या वाकता है दोस्कों कि इसमें आपना क्या आपको डेट्स में जाती है अलग से अब में जाता है इस टाइम में क्या है कि आपका मानी जी कि अभी जैसी की 31 दिसंबर आपका रिज़र जाएगा टीर वन का हम लोग एक सब्सक्राइब कर रहे थे कि नुवमबर लाच्ट तक आपका ट्याटियर टू हो जाएगा लेगिं यहापे 31 दिसंबर पर आपका रि करने के लिए तो वैसे लोग जिनका टीरन में कम स्कॉर है उने पास बहुत अच्छा मौगा है टीर टू में भी अच्छा प्राम करने का और के लिए टू की बात करें तो मुझे लगता है कि I think Feb से पहले तो होने का चांस मुझे नहीं लग रहा है तो आपका Feb क्या असवास होगा और उसके बाद दूसरा 21 की बात पर दोस्तों तो काफी ज्यादा चांस है कि यहां पर CET इंट्रडूस हो सकता है आप गौर की जिगा थोड़े बढ़ गए हैं 100% नहीं कर रहा हूं थोड़े से बढ़ गए है 40-50% तो ज़रूर आप कह सकते हैं कि CET कंड़ेट करें यह इतना ज़्यादा डिले कर रही है इसका रीजन यह हो सकता है कि अब वो CET का जो CET का जो exam है जिसमें सारी exams incorporate होने वाले हैं उसमें schedule match करें ऐसा हो सकता है तो वो जिस टाइम में आता है उसी टाइम के आसपास CGL 2021 का notification release हो ऐसा हो सकता है ठीक है तो बात यह है कि आपके पास CGL 2020 करने का अच्छा होता है अगर आपके कम marks थोड़ से भी ज्यादा marks से cut off से तो पहले चीज़ और दूसरा CGL 2021 के लिए आपके पास अच्छा खासा time होगा ठीक है तो time बहुत जादा आपको मिल रहा है इस बात के लिए हम निश्यंत हो जाएगे बिल्कुल zero level से जहां आपका कि क्या होता है कुछ लोग डीले अगर होता है तो लोग फरस्टेट होता है यार पता नहीं अब कब होगा अपको किसी का माइंसा जासा होता है यार अच्छा से पढ़ लेते हैं बिल्कुल basic से पढ़ लेते हैं तो यह सब कुछ आपके mindset और आपके intention पे your intention यह सब कुछ करता है ठीक है और time के बारे मैंने आपको अच्छे से बता दिया ठीक है आपको tier 2 के लिए बहुत sufficient time मिलेगा 2020 tier 2 के लिए 2021 के लिए यहाँ पर time की कोई दिक्कत नहीं मने वाली है अब delay अगर हो ही रहा है तो SLC का तो यह routine ही है delay करने का तो हो रहा है तो इसमें हम लोग सब notification expect कर सकते हैं government के through CET को लेगे ठीक है तो कुछ अगर इसके बारे में आता है तो detail में बात करेंगे और और यही था notification मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक ही नहीं बाबाए